देश में ढोंगी बाबाओं की कोई कमी नहीं है। आए दिन किसी ना किसी ढोंगी बाबा के बारे में पता चलता ही रहता है। लेकिन कुछ ऐसे बाबा भी हैं, जिन्होंने अपने ढोंग की वजह से अरबों की संपत्ति भी बनाई हुई है। इसी में से एक ढोंगी था बलात्कारी राम रहीम। राम रहीम ने सिरसा में अपना पाप का साम्राज्य खड़ा कर रखा था। लेकिन कहते हैं ना कि पाप का अंत एक ना एक दिन हो ही जाता है। इसी तरह राम रहीम के काले चिट्ठों का भी खुलासा हो गया। राम रहीम के कई राज दबे हैं हनीप्रीत के पास। आज राम रहीम अपने द्वारा किए गए पापों की वजह से जेल की सलाखों के पीछे है। राम रहीम ने ना जाने कितनी मासूम लड़कियों और महिलाओं के साथ दुष्कर्म किया था। इस काम में उसकी सहभागी थी हनीप्रीत। हनीप्रीत राम रहीम के सभी काले कारनामों में उसका साथ देती थी। राम रहीम के जेल जाते ही कुछ दिन बाद कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने हनीप्रीत को भी गिरफ़्तार कर लिया। हनीप्रीत के पास राम रहीम के कई ऐसे राज हैं, जिसके खुलते ही राम रहीम की मुसीबतें और बढ़ सकती हैं। डायरी को डिकोड करने में लगा 11 महीने का समय। हाल ही में राम रहीम की खास चली हनीप्रीत की डायरी डिकोड करने में प्रवर्तन निदेशालय ईडी को सफलता मिल गई है। इस डायरी में डेरा सच्चा सौदा से जुड़ी देश विदेश में करोड़ों की संपत्तियों का खुलासा हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, पिछले साल सितंबर में इस डायरी को पुलिस ने हनीप्रीत के पास से बरामद किया था। इस डायरी में कोड वर्ड में लिखा हुआ था, जिसे डिकोड करने में ईडी को 11 महीने का समय लग गया। इस समय राम रहीम साध्वियों से बलात्कार के जुर्म में 20 साल की सजा काट रहा है। पंचकूला में दंगा करवाने के आरोप में हनीप्रीत भी जेल में अंबाला बंद है। पुलिस ने जब हनीप्रीत के पास से यह डायरी बरामद की थी तो उसमें लिखे हुए शब्द उसे समझ में नहीं आ रहे थे। इसके बाद डायरी ईडी को सौंप दी गई। आपको बता दें, इस डायरी में दार्जिलिंग लैंड, न्यूलैंड और एज काउंटी की दूसरी तरफ़ money transfer resort today, Himachal की लैंड रिजॉर्ट के नाम करना, टीम्स फॉर वी सात इन बारह, पच्चीस दे दो गर्ग को और संजू लैंड गुड़गांव जैसे कोड वर्ड का इस्तेमाल किया गया था। इसके साथ ही इसमें कुछ हिसाब किताब भी लिखा हुआ था। डिकोड होने के बाद लगभग 20 करोड़ से ज़्यादा की प्रॉपर्टी का खुलासा हुआ है। अभी जाँच एजेंसी डेरे प्रमुख राम रहीम के लैपटॉप की भी जाँच कर रही है। ईडी की जाँच में यह सामने आया कि राजस्थान में 30 एकड़, हरियाणा में 105 एकड़, उत्तर प्रदेश में 15 एकड़ और उत्तराखंड में 19 एकड़ प्रॉपर्टी को पिछले कुछ ही सालों में लिया गया है। इसके साथ ही अमेरिका सहित कई अन्य जगहों पर भी आश्रम की ज़मीन को खरीदा गया है। ईडी अब यह जाँच कर रही है कि विदेशों में ली गई ज़मीन के लिए फंड कहाँ से आया था। जानकारी के अनुसार पंचकूला दंगे के लिए भेजे गए डेढ़ करोड़ रुपए के बारे में जल्दी ही ईडी हनीप्रीत से पूछताछ कर सकती है।